Hello guys, welcome back to this channel. Guys, in this video we are going to talk about IDBI Bank. Guys, इस वीडियो में IDBI bank से जुड़ी हुई एक बहुत बड़ी अपडेट है और उस अपडेट के पीछे की क्या खेल हो सकती है आपको कोई दूसरा नहीं बताएगा, मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं और उसका क्या लॉजिक है उसको भी समझने की कोशिश करिएगा। लेकिन सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके bell icon को हिट कर लीजिए, उससे वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहेंगी और आप सबसे पहले देख पाएंगे। ऑलराइट, ओके, तो सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने कल की क्या सिचुएशन थी फ्राइडे के दिन एक बार जल्दी से डिस्कस करना चाहूँगा। फ्राइडे को ओपन हुआ था 45.00 के ऊपर। अगर आप उससे पहले वाले दिन की क्लोजिंग प्राइस देखें तो 38.25 की क्लोजिंग थी और आप देख सकते हैं लगभग, आप देख सकते हैं लगभग, अ, लगभग साढ़े सात रुपये पच्चीस पैसे ऊपर आज, अ, फ्राइडे को, अ, ओपन हुआ। आप देख सकते हैं ह्यूज गैप अप ओपनिंग हुई थी और वहाँ से लो बनाता है 41.30 का और हाई बनाता है आप देखें तो 45.00 का। अगर आप देखें यहाँ पे, अ, इसका 52 वीक लो है 17.25 का और 52 वीक हाई है 56.20 का। IDBI bank की मार्केट कैप है 45,160.09 करोड़ रुपए। 9.80 यानी 42 रुपए के ऊपर जाकर के क्लोजिंग देता है। 9.80% ऊपर यानी 3.75 रुपए ऊपर जाके क्लोजिंग देता है। टोटल वॉल्यूम ट्रेड करता है 12 करोड़ 12 लाख 22,070, जिसमें से thirty six, thirty four point double two percent की डिलीवरी एनएसई के ऊपर और बीएसई के ऊपर टोटल, अ, ट्रेडेड वैल्यू है, वॉल्यूम है one crore fifteen lakh seventy five thousand sixty two और यहाँ पे डिलीवरी है 53.04%। गाइस, आप लोगों को आइए इससे जुड़ी हुई अपडेट सीधे बताता हूँ। तो गाइस, IDBI bank की जो शेयर प्राइस थी उसमें लगभग हमें 17% की जंप देखने को मिला था। इसके पीछे का सबसे बड़ा कारण ये है कि जो लेंडर है यानी IDBI bank है, इसको पीसीए यानी प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन के फ्रेमवर्क से बाहर निकाल दिया गया है और इसके लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया पूरी तरीके से अनाउंस किया, राइट। तो यहाँ पे कुछ सर्टेन टर्म्स और कंडीशंस हैं, स्पेसिफिक कंडीशंस हैं, उन्हीं के आधार पर उन्हीं को देखते हुए RBI ने ये कदम उठाया है।
बेसिकली आपको बताना चाहूँगा 2017 RBI ने 2017 के मई मंथ में एक पीसीए फ्रेमवर्क कैटेगरी के अंदर इस बैंक को डाल दिया था, क्योंकि इस बैंक ने बहुत बुरी परफॉर्मेंस शो किया था। आपको बताना चाहूँगा शॉर्ट में, कोई भी बैंक, कोई भी बैंक अगर अपने नॉर्म्स को फॉलो नहीं करता या RBI ने जो नॉर्म्स सेट कर रखे हैं, जो स्टैंडर्ड सेट कर रखे हैं हर चीज़ के लिए, एनपीए के लिए, प्रोविज़न के लिए, you know कासा के लिए, जितने भी पैरामीटर्स होते हैं उन सभी के लिए एक स्टैंडर्ड वैल्यू सेट करी गई है। लोन किस तरीके से देना है, कितना उसमें रिजर्व रखना है, कितना एडवांस रखना है, राइट। तो उन सारी क्राइटेरिया को अगर कोई बैंक फॉलो नहीं करता है, उस सिचुएशन में अगर वो फेल होता है फॉलो करने से, तो उसको RBI क्या करता है, पीसीए के फ्रेमवर्क में डाल देता है। अब जैसे ही कोई बैंक पीसीए के फ्रेमवर्क में जाता है, यानी प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन के कैटेगरी में जाता है, उसके बाद उसके ऊपर कुछ सर्टेन कंडीशंस लग जाती हैं और उन कंडीशंस के चलते एक तरीके से देखा जाए तो उस बैंक के पंख को काट दिया जाता है। मतलब ये हुआ कि वो बैंक जिस तरीके से जितनी फ्रीडम के साथ पहले बिज़नेस कर सकता था, उतनी फ्रीडम के साथ अब वो बिज़नेस नहीं कर पाएगा, राइट। क्यों? क्योंकि उसकी सर्टेन कंडीशंस इतनी ज़्यादा बुरी हैं, इतनी ज़्यादा ख़राब हैं कि वो बिज़नेस क्या करेगा, उसके अपने कंडीशंस ही सही नहीं है। जो लोन बांट रखे हैं वो लोन उसको रिकवर ही नहीं हो रहे हैं, तो वो बिज़नेस क्या करेगा। पहले उसको अपने लोन को रिकवर करना होगा, उसके नॉर्म्स को सही करना होगा, उसके बाद वो बिज़नेस करने लायक होगा। तो पीसीए से बाहर अगर कोई बैंक आता है तो आप ये समझिए उस बैंक की हालत, फाइनेंशियल हेल्थ उसकी पहले से बेटर हुई है, उसी के चलते उसको पीसीए से बाहर निकाला गया। तो अभी क्या हुआ था, 18 फरवरी को, लास्ट मंथ में 18 तारीख को एक बैंक, एक you know B S F, B F S यानी बोर्ड ऑफ फाइनेंशियल सुपरविजन, इनकी एक टीम थी जो 18 फरवरी के दिन मीटिंग हुई और मीटिंग में इस बात को लेकर के इंश्योर किया गया कि जो IDBI bank है इसके थर्ड क्वार्टर का जो रिज़ल्ट आया उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट है, एनपीए को काफ़ी इन्होंने कम किया है, ठीक है, और जीएनपीए को भी इन्होंने नेट एनपीए को भी काफ़ी कम किया है और जो इनको प्रॉफिट हुआ है इसमें वो पहले के क्वार्टर से काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट है, राइट। तो इन्हीं बातों को लेकर के इसको पीसीए से बाहर निकाला और जिसको लेकर के आपने देखा कि लगभग 17% तक की हमें तेज़ी देखने को मिली थी इस बैंक में फ्राइडे के दिन, राइट। लेकिन क्या इतना ही सब कुछ है? क्या इसके पीछे कोई चाल भी हो सकती है? अब मेरी बात को ध्यान से सुनिए, जो कि आपसे मैं पहले बताना चाहूँगा, ये ऐसा मुझे लगता है जो कि पूरी तरीके से गलत भी हो सकता है। आपको सुनिए ना, सुनना है, सीखना है, समझना है और उसके ऊपर आप अपनी एनालिसिस करिए, उसके बाद आप अपना, अपनी तरफ से सोचिएगा और आपको लगता है कि ऐसा है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं। अब गाइस आ जाते हैं दूसरे पॉइंट के ऊपर, यानी दूसरी बात के ऊपर जो पीछे की कहानी, पर्दे के पीछे की कहानी क्या है। गाइस आप लोगों को बताना चाहूँगा सबसे पहले आपकी जानकारी के लिए कि Bharat Indian sorry IDBI bank के अंदर भारत सरकार मेजॉरिटी स्टेक ओन नहीं करती है। यानी जो idbibank है उसकी चाबी या उसका जो मेन ओनर है या स्टेक ओनर जो हाईएस्ट उसके अंदर ओन करता है वो भारत सरकार नहीं है, बल्कि भारत सरकार के द्वारा ओन करी जाने वाली एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन तो नहीं, बल्कि पॉलिसी एक इंश्योरेंस कंपनी है जिसका नाम है LIC, life insurance corporation of India. LIC इसके अंदर 51% की मेजॉरिटी स्टेक को होल्ड करती है, तो इसलिए हम बोल सकते हैं कि IDBI bank की जो चाबी है वो एलआईसी के हाथ में है, राइट। तो लास्ट के 14 महीने से IDBI बैंक्स की जो मार्केट प्राइस है वो एलआईसी की जो अपनी एवरेज प्राइस है जिसके ऊपर वो इन्वेस्टमेंट करके रखा हुआ IDBI bank के अंदर, उससे काफ़ी नीचे है। आप ध्यान दीजिए इस बात को, एलआईसी की जो एवरेज बाइंग प्राइस है IDBI bank के अंदर, उसने कई ट्रेंसेस में बाई किए रखे हैं। ऐसा नहीं कि एक बार में बाई किया है सीधे सीधे 51%, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। थोड़े थोड़े अलग अलग ईयर्स में इन्होंने बाइंग किए, बाई करते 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 51% की स्टेक इनकी है IDBI bank के अंदर। तो अब सवाल उठता है कि किस प्राइस के, एवरेज प्राइस क्या है जिसके ऊपर ये 51% होल्ड करता है IDBI bank में। तो प्राइस है गाइस 61.73 रुपये पर शेयर, यानी IDBI bank की जो इन्वेस्टमेंट है, सॉरी एलआईसी की जो इन्वेस्टमेंट है IDBI bank के अंदर, वो 61.73 पर शेयर के हिसाब से ये होल्ड करता है 51.51% के आसपास का स्टेक। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन उठता है कि 51% होल्ड करता है 61.73 के प्राइस के ऊपर, और आज की डेट में इसकी प्राइस आपने देखा ही अभी 40 के अराउंड अराउंड चल रही है। तो अभी इस सिचुएशन में ऐसा तो हो नहीं सकता कि IDBI bank के अंदर अपने कुछ स्टेक को LIC you know loose कर दे या फिर you know cell कर दे, राइट। ऐसा तो हो नहीं सकता, राइट। क्योंकि अगर ऐसा मान लीजिए करता भी है तो उस सिचुएशन में एलआईसी को यहाँ पे लॉस बेयर करना पड़ेगा।
और एल आई सी एक एक इंस्टीट्यूशन है, एक बहुत ही बड़ा इन, एक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है, राइट। ये बहुत बड़े बड़े इन्वेस्टमेंट करती है और इसके इन्वेस्टमेंट करने का फ़ायदा क्या होगा जब ये लॉस यहाँ से बुक करेगी, राइट। जो पॉलिसी इंश्योरेंस हैं जिनके पैसे को ये इसमें लगाया है इस स्टेक को ख़रीदने के लिए, लगभग 21,624 करोड़ रुपए इन्होंने लगा रखे हैं IDBI bank के अंदर 51% स्टेक को होल्ड करने के लिए। तो ये 21,624 करोड़ रुपए पॉलिसी होल्डर्स का ही तो है, कहाँ से आया है? अब ये इतना लगाने के बाद अगर ये लॉस बुक करेंगे तो फिर डेफिनेटली ये एक जो उसके शेयर होल्डर्स हैं या पॉलिसी होल्डर्स हैं बेसिकली, उनको बहुत बुरा लगेगा, अच्छा नहीं लगेगा, राइट। तो इसीलिए यहाँ पे इसके चांसेस बहुत कम हैं कि IDBI bank के अंदर एलआईसी अपने स्टेक को लूज़ करे। तो गाइस अब यहाँ पे आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि किसने कहा है कि IDBI bank के अंदर एलआईसी अपने स्टेक को लूज़ करना चाहती है? आपसे किसी ने बताया? तो गाइस इसके लिए मैं आपको बताना चाहूँगा, भारत सरकार यहाँ पे अपने डिसइन्वेस्टमेंट टारगेट को पूरा करने के लिए कुछ ऐसा ही सोच रही है। आपको बताया था मैंने फिस्कल ईयर 2022 के बजट के अंदर हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने ये साफ-साफ मेंशन किया था कि वो एक इंश्योरेंस कंपनी और दो पीएसयू बैंक्स को बेच देंगी, यानी प्राइवेटाइज कर देंगी, और जो 75 लाख रुपए आएंगे वो पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस के अंदर डिसइन्वेस्टमेंट टारगेट को पूरा करके ही आएंगे। तो यहाँ पे बेसिकली भारत सरकार चाहती है कि वो एल आई सी, सॉरी, वो IDBI bank के अंदर उसकी जितनी भी स्टेक है 49% के आसपास होल्ड करती है, 49.2% के आसपास भारत सरकार होल्ड करती है IDBI bank के अंदर। तो भारत सरकार यहाँ चाहती है कि वो पूरा का पूरा अपना 49.24% स्टेक जो है किसी थर्ड पार्टी को या किसी एक इन्वेस्टर को बेच दे, राइट। लेकिन यहाँ पे एक क्वेश्चन उठ जाता है इस सिचुएशन में कि अगर भारत सरकार ऐसा करती है, इस केस में एनी how LIC को भी अपने स्टेक को थोड़ा सा कम करना होगा, राइट, ताकि जो ओवरऑल IDBI bank का ओनर हो वो कोई थर्ड पार्टी इन्वेस्टर हो। इन्वेस्टर के पास जाने के लिए कम से कम इस कंपनी के अंदर जो स्टेक है वो मेजॉरिटी में 50% से ऊपर होनी चाहिए, और 49.24% अगर गवर्नमेंट होल्ड भी बेच भी देती है तो उस केस में थर्ड पार्टी इन्वेस्टर को तो 49.24% ही तो मिलेंगे।
राइट। तो इस केस में अपने इस डिसइन्वेस्टमेंट टारगेट को पूरा करने के लिए एलआईसी से रिक्वेस्ट या एलआईसी ये गवर्नमेंट चाहती है कि एलआईसी ऐसा कुछ करे कि वो अपने स्टेक को थोड़ा कम कर ले 51% से, ताकि ये डिसइन्वेस्टमेंट टारगेट पूरा हो सके। ऐसा एक्चुअली में ज़रूरी है गाइस, राइट। तो अब यहाँ पे इसी बात को लेकर के मुझे ऐसा लगता है कि इस बैंक के स्टॉक को, IDBI bank के स्टॉक को एनी how भारत, जो भारत सरकार या आप इसे आप बोल सकते हैं एलआईसी, इसको एनी how ऊपर लेके जाना चाहेंगे। 61 पॉइंट जो भी इनकी प्राइस थी I L I I D B I bank की एवरेज प्राइस, उससे ऊपर लेके जाने की कोशिश करी जाएगी एनी how, ताकि ये अपने इन्वेस्टमेंट के ऊपर कुछ प्रॉफिट बुक कर सकें। 61.73 रुपये पर शेयर के हिसाब से के ऊपर होनी चाहिए एनी how. तो हो सकता है इसको ये दौड़ाया जा रहा हो इस स्टॉक को, ये एक चाल भी हो सकती है, क्योंकि ऐसा यहाँ पे भारत सरकार अगर चाहती है तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया भारत सरकार से वैसे तो इंडिपेंडेंटली काम करने के लिए बनाया गया है, लेकिन अब आपको मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा क्योंकि वो पॉलिटिकल इशू हो जाएगा, राइट। तो मैं उसके ऊपर कोई टिप्पणी नहीं करूँगा। आप समझदार हैं, आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि मैं क्या एक्चुअली मैं यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ये मेरी अपनी ओपिनियन है, मेरी अपनी एनालिसिस है, मेरी बातें गलत भी हो सकती हैं। आपको क्या लगता है, कितना ये सही है कितना गलत है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। So this is all about this video. I hope you liked it. If you liked it, please give a thumbs up, and if you are interested to open Demat or trading account, there is a link in description box of this video. Click on that link to open your account in Upstox. See you next time. Take care.